हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ जो हिंदी का पेपर हुआ यूपी बोर्ड का, जिसके पेपर का कोड है 302 जेड आई जो 16 फरवरी को हुआ है। इस पेपर के हम सॉल्यूशन को देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कि जो क्वेश्चन है उनके आंसर क्या है, कैसे सॉल्व करना था, कौन सा ऑप्शन सही था। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ आपके क्वेश्चन कितने सही हुए हैं। यहाँ पे खंड क है, कह रहे हैं निम्नलिखित में से हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा मिस्टेक है। यहाँ पे देखिए हजारी प्रसाद द्विवेदी का विचार और वितर्क वितर्क भी उनका रचना है, साहित्य का मर्म भी है और हिंदी साहित्य की भूमिका भी है। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो तीनों में से कोई लगाएँगे आपका सही होगा। यहाँ पे अगर द्विवेदी की रचना नहीं है तो उस कंडीशन में आपका सेकंड सही है, नहीं तो तीनों में से कोई लगाएँगे तो सब सही है आपका, ठीक है। ख है, निम्नलिखित में से आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखा निबंध है, तो ऑप्शन ये फोर्थ है, कविता क्या है, कविता क्या है, ठीक है। ग, अजात शत्रु रचना की विधा है, तो ये नाटक की है, किसकी है, नाटक की। फिर घ कह रहा है कि अज्ञेय की रचना है, तो ये फोर्थ है, शेखर एक जीवनी। अंग है, बहादुर कहानी के लेखक हैं, तो ये होगा फोर्थ वाला ऑप्शन अमरकांत। कौन सा होगा, अमरकांत। क्वेश्चन नंबर दूसरे के क की बात करें तो रामधारी सिंह दिनकर प्रमुख कवि हैं, तो ये किस के हैं, प्रगतिवादी काव्यधारा के हैं। ख है, बिहारी की रचनाओं का छंद है, तो ये दोहा है। दोहा और सोरठा दोनों है, तो इस ऑप्शन में यहाँ सिर्फ क्या दिया हुआ है, दोहा दिया है, तो इसको सही कर लेंगे, ठीक है। आंसू रचना है, तो ये है जयशंकर प्रसाद की रचना है, किसकी है, जयशंकर प्रसाद। घ है, छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है, कथन है, तो ये डॉक्टर नागेंद्र का है। अंग कह रहा है दूसरा सप्तक का प्रकाशन कब हुआ था, तो ये हुआ था सन उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक है। ये आपका पैसेज है। पैसेज में एक क्वेश्चन अगर हम पांचवें की बात करें, अनंत का मतलब क्या है, जिसका अंत न हो, और जनपद का मतलब होता है जिला। जनपद का क्या मतलब होता है, जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन मतलब इसी का दूसरा पैराग्राफ मतलब दो था, दोनों में से आपको कोई एक करना था। तो इसमें कुठाराघात का मतलब होता है कि कुल्हाड़ी से घात करना, प्रेषक का मतलब होता है भेजना था, ठीक है। ऐसे आपका पदांश पार्ट से ये दिया हुआ है, तो इसे पढ़ के आई होप आपने कर लिया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका अगर देखें तो पांचवा आपका लेखक के बारे में दिया है, और फिर छठा आपके कवि से लिखना था, फिर छठा है मतलब पांचवें के ख में छठा क्वेश्चन आपका पंचलाइट अथवा बहादुर अथवा ध्रुव यात्रा अथवा बहादुर, यानी इसमें से जो आपका पार्ट रहा होगा उसका करना था। फिर इसी प्रकार से सातवां आपका खंड काव्य से रिलेटेड क्वेश्चन था, आठवां आपका संस्कृत वाले पार्ट से आया हुआ था। अब हम चलेंगे सीधे क्वेश्चन नंबर नाइन पे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन आपका है, निम्नलिखित मुहावरों और लोकोक्तियों में से किसी एक का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। पहला है अपना उल्लू सीधा करना। तो अपनी, अपना उल्लू सीधा करना का मतलब होता है अपना काम निकालना। तो इसका एक वाक्य आप आसानी से बना लिए होंगे। ईद का चाँद होना मतलब बहुत दिनों बाद दिखाई देना। काला अक्षर भैंस बराबर होना मतलब अनपढ़ होना, यानी अनपढ़ व्यक्ति को कोई भी पढ़ा अक्षर जो होता है काला अक्षर भैंस बराबर ही दिखाई देता है। तो ये सब सिंपल कुछ था। दसवां का देखेंगे, पहला का रहा है रमेशा का संधि विच्छेद है, तो ये ऑप्शन सी होगा रमा प्लस ईसा। दूसरा है कविंद्र का सही संधि विच्छेद है, तो अ होगा कवि प्लस इंद्र। थर्ड है गायक में सही संधि विच्छेद है, तो अ होगा गै प्लस अकह। ठीक है, आगे देखेंगे ख पार्ट है दसवें का। आत्ममना शब्द में विभक्ति और वचन है, तो ये होगा तृतीय विभक्ति एक वचन, इसमें सौ ऑप्शन सही था। ठीक है, दूसरा है नामनी शब्द में विभक्ति और वचन है, तो ये होगा सप्तमी विभक्ति और एक वचन। तो आई होप आप सही करके आए होंगे। ग्यारह का क है अनिल अनल का सही अर्थ है, तो हवा और पानी। अनिल मतलब हवा और अनल मतलब आग। ठीक है, अंबुज अंबुद, ये होगा सौ ऑप्शन कमल और बादल। क्या होगा? कमल और बादल। फिर ग्यारह का ख कह रहा है निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो सही अर्थ लिखिए। गति का दो शब्द हो जाएगा रफ्तार या जाने का प्रवाह। ठीक है, जाने का प्रवाह। तीर का मतलब होता है नदी का किनारा या तट से। पयोधर का मतलब स्तन या बादल। ये दो दो अर्थ आपके हो गए, और भी बहुत सारे अर्थ हो सकते हैं। ग है निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक सही शब्द का चयन कीजिए। आशा से अधिक, तो ये होता है पहला ऑप्शन सही है आशातीत। दूसरा है जानने की इच्छा रखने वाला, तो ये हो जाएगा आपका जिज्ञासु। भाई तो इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट आपका है घ, निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। कह रहा है व्यक्ति और समाज का घोर संबंध है, तो यहाँ पे घोर के जगह घनिष्ठ, व्यक्ति और समाज का क्या हो जाएगा घनिष्ठ संबंध है। टाइम थोड़ा लग रहा है लेकिन पूरे क्वेश्चन का आपको लगभग मिल जा रहा है आंसर। बेटी तो पराया धन होता है, तो होता की जगह पे यहाँ होती हो जाएगी। चार कानपुर के व्यक्ति थे, तो ये हो जाएगा कानपुर के चार व्यक्ति थे। ठीक है, व्यक्ति बोले दरिद्रता जैसी शत्रु दूसरी नहीं है, तो ये हो जाएगा दरिद्रता जैसा कोई दूसरा नहीं है, दरिद्रता जैसा कोई दूसरा नहीं है। इसी प्रकार से ये आपका हो गया समाप्त। फिर बारह श्रृंगार रस अथवा वीर रस का लिखना था। तो कुल मिला जुला कर पेपर का ये पैटर्न था। तो आपका कितना क्वेश्चन सही था, आपका पेपर कैसा हुआ कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँ, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि अन्य बच्चे भी मिला पाएँ। Thank you.